फंगीसाइड फसल को फंगस से बचाने के लिए उपयोग किया जाता है, लेकिन हर एक किसान चाहता है कि उसको उसको एक ऐसे दमदार फंगीसाइड मिले जिससे बहुत सारे फंगस जो हैं वो ख़त्म हो जाए। इसी कड़ी में दो फंगीसाइड हैं जो ताकतवर भी हैं, काफ़ी महंगे भी हैं और काफ़ी पॉपुलर भी हैं। उसमें से पहला है नेटियो और दूसरा है amistar top. Nativo Bayer company की है और amistar top Syngenta company की है। ये दोनों फंगीसाइड के ऊपर किसान ज़्यादा कंफ्यूज रहता है कि दोनों में से कौन सा बेटर है तथा दोनों में से हम लोग कौन सा उपयोग करें। तो उसके बारे में आज हम डिटेल से जानेंगे कि दोनों में ऐसे क्या चीज़ है और दोनों में से कौन सा बेस्ट है। सबसे पहले हम लोग बात करते हैं नेटियो की। नेटियो में दो फंगीसाइड को मिला के बनाया गया है। पहला होता है ट्राईफ्लॉक्सिस्ट्रोबिन और दूसरा है टूबोकोनाजोल, जो कि टूबोकोनाजोल को इसमें लगभग 50 प्रतिशत लिया गया है और ट्राईफ्लॉक्सोस्ट्रोबिन को इसमें 25 प्रतिशत लिया गया है, जो कि नेटियो पचहत्तर डब्ल्यू जी के नाम से हमको मार्केट में मिलता है। इसी तरह अगर हम लोग दूसरा देखें amistar टॉप को, तो amistar टॉप में पहला जो amistar टॉप भी सेम है, इसमें भी दो फंगीसाइड को मिला के बनाया गया है। पहला है एजोक्स्ट्रोबिन और दूसरा है डिफिनोकोनाजोल। एक चीज़ इसमें सेम मैं आपको बताता हूँ, नेटियो में जो इन्होंने ट्राईफ्लॉक्सोस्ट्रोबिन डाला है और amistar में जो एजोक्स्ट्रोबिन है, ये दोनों ग्रुप इलेवन माने कि ग्रुप ग्यारह के फंगीसाइड हैं। इसी तरह जो दूसरा नेटियो में टूबोकोनाजोल डाला है और amistar टॉप में डिफिनोकोनाजोल डाला है, ये ग्रुप तीन की हैं दोनों के दोनों। एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि दोनों के दोनों लगभग समान हैं और दोनों एक ही जो ग्रुप के फंगीसाइड को मिला के इसमें बनाया गया है। ये चीज़ इसमें समानता है। दोनों कंपनियां अलग-अलग इसीलिए ला रही हैं अलग-अलग नाम से, बस इसमें नाम का अंतर है और ग्रुप जो है ग्रुप सेम है। हालांकि थोड़ी इनकी काम करने की प्रक्रिया थोड़ी सी अलग है, लेकिन लगभग इसमें 99% लगभग सेम है इसके वर्क। ये तो हो गए दोनों के कंपेयर की बात। अब इसमें से दोनों में से कौन सा बेस्ट है, ये तो अलग-अलग क्रॉप अलग-अलग फसल पे डिपेंड रहती है। मेरे पास एक रिसर्च रिपोर्ट है जिसमें मैं amistar टॉप और नेटियो पचहत्तर डब्ल्यू पी दोनों को धान के जो ब्लास्ट होता है और एक लिप स्पॉट होता है, इन दोनों में कंपेयर करके देखा गया है। तो जो रिसर्च पेपर है उसको मैं आपको दिखाता हूँ। सबसे पहले ब्लास्ट के लिए है, तो इसमें amistar टॉप को 200 सौ एम एल लिया गया है और नेटियो पचहत्तर डब्ल्यू जी को पैंसठ ग्राम पर एकड़ के हिसाब से लिया गया है।
जिसमें से अगर हम लोग ब्लास्ट के प्रोटेक्शन वैल्यू की बात करें तो amistar टॉप में बयासी पॉइंट छः तीन परसेंट कंट्रोल किया है और नेटियो ने इसमें चौहत्तर point seven three percent control किया है। उत्पादन की बात करें तो इसमें चार पॉइंट अड़सठ टन पर हेक्टेयर आया है और नेटियो इस्तेमाल किया हुआ में चार पॉइंट तैंतीस टन पर हेक्टेयर आया है। इससे सिंपली सीधा इससे पता चलता है कि जो amistar टॉप है ये ब्लास्ट को अच्छे से कंट्रोल करता है, इसके साथ साथ उत्पादन में भी बढ़ोतरी देता है। इसी तरीके से दूसरा जो हम देखते हैं, दूसरा वाला है ये ब्राउन लिप स्पॉट जो होती है धान की फसल में, तो उसके लिए भी इन्होंने amistar टॉप को 200 सौ एम एल लिया है और नेटियो पचहत्तर डब्ल्यू जी जो है उसको पैंसठ ग्राम पर एकड़ के हिसाब से लिया गया था। इसमें अगर हम लोग प्रोटेक्शन वैल्यू की बात करें तो amistar टॉप में लगभग छिहत्तर पॉइंट जीरो नौ परसेंट इन्होंने प्रोटेक्ट करी है और इसी तरीके से अगर हम लोग नेटियो की बात करें तो इसमें चौहत्तर पॉइंट छियालीस परसेंट इन्होंने प्रोडक्शन करी है, प्रोटेक्शन करी है। और उत्पादन की बात करें तो amistar टॉप में तीन पॉइंट पचहत्तर टन पर हेक्टेयर की उत्पादन आई है और नेटियो में आया है दो पॉइंट तैंतीस टन पर हेक्टेयर की उत्पादन आया। एक चीज़ ये दोनों रिपोर्ट से एक चीज़ सिंपलीफाई क्लियरिफाई हो जाता है कि amistar टॉप जो है अच्छा है एज फॉर कंपेयर नेटियो से, खासकर धान की अगर हम लोग बात करें, धान की फंगस को कंट्रोल कर रहा है तो बाकी क्रॉप के भी फंगस को कंट्रोल करने में amistar टॉप नेटियो से अच्छा है। अब हम लोग बात करते हैं इनकी कीमत की। दोनों के दोनों फंगीसाइड लगभग महंगे हैं, नेटियो amistar टॉप से भी महंगा है। लेकिन अगर हम लोग इसकी डोज की बात करें, जैसे कि अब धान के क्रॉप में ब्लास्ट के लिए हम लोग amistar टॉप को 200 सौ एम एल डालते हैं, लेकिन वही नेटियो को सिर्फ पैंसठ ग्राम डालते हैं। देखा जाए तो आधे से भी कम से कम। इस लहजे से देखा जाए तो नेटियो सस्ता है as for compare amistar top से। लेकिन जो फसल की को प्रोडक्ट करना और उत्पादन में बढ़ोतरी दान लाना, इसमें amistar टॉप नेटियो को पीछे छोड़ा है। मतलब अगर अब जिस प्रकार से नेटियो में बोला जाता है कि इससे उत्पादन बढ़ते हैं, दाने में चमक आती है, लेकिन जो रिपोर्ट अभी हमारे पास जो रिसर्च पेपर है उस हिसाब से पता चल रहा है कि amistar टॉप भी इस मामले में पीछे नहीं है। इस तरीके से कंपेयर जो हमने अभी किया amistar टॉप और नेटियो का, ये तो हमारे जो उसके जो फार्मूले के बेस पे और जो एक रिसर्च पेपर के हिसाब से किया गया है, लेकिन और भी रिसर्च पेपर होंगे जो कि नेटियो amistar टॉप से अलग-अलग हो सकते हैं, तो उसके बारे में भी आप जानकारी ले सकते हैं। उस हिसाब से आप कौन सी फंगीसाइड का उपयोग करना चाहते हैं उसका आप चयन कर सकते हैं। फिलहाल आज के वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छा लगता है तो आप लाइक करके शेयर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके उसके बगल में आए घंटी को प्रेस कर दीजिएगा।